नमस्कार दोस्तों, raj Singh nursery में आपका स्वागत है। दोस्तों आप कैसे हैं? आप सभी ठीक होंगे और अगर आप प्रकृति से जुड़े हैं तो बहुत ही खुश और स्वस्थ होंगे, खुशहाल होंगे। दोस्तों पोती भी दो तीन दिन में आई है और ये देखिए टॉफी खा रही है और मस्त है, स्वस्थ है और हाथ जोड़ेगी, प्रणाम करेगी और पूरी खाएगी। हाथ जोड़ो, प्रणाम करो बेटे, प्रणाम करो, प्रणाम करो। हाँ गिलहरी को देख रही है और बाय करो और जाओ बेटे, बाय करो, बाय जाओ, बाय।
बोल, बोल तो सही, बोल बाय बोलो,
तो दोस्तों इसका टॉफी है, मुंह में नहीं बोल पाएगी। चलो बाय।
बाय बोलो बेटा, बोल लो तो मुंह से बोलो,
<laughs> हाँ हाँ हाँ। <laughs> हेलो। <laughs> चलो दोस्तों इसमें ताकत होगी, दोनों का धक्का लगा इसने। हाँ?
अब बाय बोलो।
फंस तो नहीं गई इसका टॉफी?
हम बाय।
<laughs> चुप कर।
अरे गिर गई।
<laughs> ठीक है, बाय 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 करो।
बाय बाय कर दो, बाय।
<laughs> देखो दोस्तों पीयू पोती ने कितना मनोरंजन किया और आपके भी पोता पोती बेटा बेटी सब आप और हमारा मनोरंजन करते हैं। इनके साथ खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। और दोस्तों अब हम आपको एक बहुत ही अच्छी बात बताने वाले हैं। अगर आप सीजन के फूल लगाना चाहते हैं ना और लगा रहे हो, ये कहते हैं ना कि NURSERY वाले कोई भी चीज़ आपको बताते नहीं, आपसे छुपा के रखते हैं, इसीलिए उनके गमले फूलों से भरे रहते हैं और वो आपसे छुपा के उस चीज़ को रोक लेते हैं और आपको पौधा बेच देते हैं और आपके फूल खिलते नहीं। दोस्तों ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। कोई भी NURSERY वाला भाई जिसने अपने इस रोजगार को चलाना है और प्रकृति से प्यार है, वो आपसे कुछ नहीं छुपाएगा। ये मन गढ़ंत बातें हैं, कुछ थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और अगर आप पिटोनिया, पेंजी, डायंथस, हाइब्रिड कोई भी वैरायटी लगाना चाहते हैं आप लगाइए। जैसे पौधे NURSERY में लगाते हैं और जैसे फूल आते हैं वैसे आपके घर में भी आएंगे। ये कोई सीक्रेट मामला नहीं है दोस्तों, कोई छुपी बात नहीं है, नेचुरल काम है। आप भी वैसे ही करिए जैसे हम करते हैं और वो चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा, आप समझिए। और जैसे मैं करके दिखाऊं आप अपने घर में करिए। अगर फूल नहीं आए तो आप हमारे पास कमेंट करिए, हम आपको उसका जवाब देंगे। और कमेंट करने की जरूरत, आपका पौधा फूलों से भरा रहेगा, पैसा भी बचेगा, समय भी बचेगा और इधर उधर की बातों से बचोगे। और चलिए दोस्तों बात करते हैं अब अपने पौधों की, जैसे कि हमने पिटोनिया ले लिया, ये पिटोनिया दोस्तों जो बाहर से आया हुआ है ना दिवाली से पहले, ये वो पौधा है। ये मैंने एक उठा है, हालांकि ये मैं रखता नहीं हूँ, ये मैंने किसी माली से लेके रखा था और ये देखिए रखा है, उसका बिका नहीं, मेरे को NURSERY में रख दिया, ये दोबारा फुटाव बनने लग गया इसमें। मैं इसकी कहानी बताऊंगा और जो अब लग रहे हैं उसकी कहानी बताऊंगा। ये देखिए, ये जो दिवाली से पहले NURSERY में आता है ये वो पौधा है। दो चार फूल आए, खिल गए, अब ग्रोथ रुक गई, अब इसमें दोबारा फुटाव आएगा जब फूल आएंगे इसमें। और जो आप नई पौध लगाते हो ना, जैसे कि हमने अभी लगाई थी, ये देखिए ये हमने लगाई थी, आपको दिखाई। आपने अगर नया पौधा पिटोनिया का लेना है तो उसका करना क्या है, आप देख सकते हैं इसी थैली में फूल बन गया वाइट, कोई जादू मंत्र नहीं किया, वही मिट्टी है नॉर्मल, गोबर की गली सड़ी खाद उसी से बनी हुई है। एक फूल आ गया है। ये डायंथस है, ये पेंजी है। सबसे पहले हम आपको बत-, ये बताएंगे, अगर आप पिटोनिया लगाना चाहते हैं ना दोस्तों, कम से कम दस इंची पोट होना बहुत ज़रूरी है, चाहे मिट्टी का हो, चाहे सीमेंट का हो, चाहे प्लास्टिक का, कोई दिक्कत नहीं आएगी, चाहे ग्रो बैग भी क्यों ना हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपने क्या करना है, सबसे पहले मैं लेता हूँ सीमेंट का गमला, इसमें ये पत्थर रखिए, पत्थर रखा, नॉर्मल खाद, गली सड़ी गोबर की खाद मिला के बढ़िया ऐसी मिट्टी बनाइए, कुछ नहीं मिलाना इसमें, कुछ भी। और इसको ऐसे भरिए, डीएपी जिंक पोटाश यूरिया बिल्कुल इसके अंदर एक ग्राम भी नहीं डालना आप। इसको ऐसे भरिए, ऐसे। आप ये मान के चलिए जब इस थैली में फूल आने लग गया और ये थैली खूब भर जाएगी, जब आप NURSERY में आओगे या हमारे पास भी आओगे, ये देखिए दूसरा फूल भी बनने लग गया है। इसको कुछ नहीं चाहिए क्योंकि इसका समय है। और दोस्तों आज आप देख रहे हो कल तक कितनी गर्मी थी और आज सुबह सुबह देखिए दिल्ली का मौसम क्या हो गया है। सुबह सुबह धुंध थी और अब देखिए साढ़े दस पौने ग्यारह बजने वाले हैं, अब तक सूर्य देवता दिखाई नहीं दिए हैं बिल्कुल। इसको तो कहते हैं प्रकृति। कल तक इतनी धूप थी, दिन में पसीना आता था, और आज सुबह सब भाई बहन उठे तो आपने क्या देखा, धुंध देखी और मौसम बदलता हुआ देखा। प्रकृति एकदम से सारा काम कर देती है और वही इन पौधों में भी लागू है। अगर इसको हम छेड़ेंगे नहीं, ज़्यादा इसको इधर उधर की बात नहीं करेंगे, कुछ ज़्यादा इसको एक्स्ट्रा नहीं खिलाएंगे, जो भोजन से इसको मिलेगा गोबर की खाद से मिलेगा, ये पौधा आपका आसानी से खिलेगा। और इसमें फूल वाले को मैं ऐसे रख देता हूँ और इसको मैं निकाल के लगाऊंगा। ये देखिए अभी आप ऐसे छोटी छोटी पौध मार्केट में आई हुई हैं, आप लेके आसानी से लगा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा रेट दस रुपये और छोट ज़्यादा और भी लोगे तो पाँच रुपये की भी मिल जाती है। आप इसको लगाइए और फिर NURSERY में आओगे तो ये पौधे आपको थोड़े महंगे मिलते हैं। तो अगर आप सस्ता काम करना चाहते हो तो अभी तुरंत अपने दस इंची गमलों में खाद मिट्टी बढ़िया बना के भरिए और अपने पौधे लगाइए। ये देखिए ऐसे लगा दिए मैंने। गमले को थोड़ा खाली रखिए पानी देने के लिए, खाद के लिए नहीं है इसमें। अब इसमें खो-, खाद की ज़रूरत नहीं रहेगी, इसमें बिल्कुल भी खाद की ज़रूरत नहीं है पिटोनिया में। जो ये इस गमले में मिली हुई है वही है ये, बस। ये देखिए ऐसे लगाइए आप।
अब ये मैंने पिटूनिया का पौधा लगा दिया और आप भी ऐसे ला के लगाना और ये लगा दिया। अब इसमें देखिए मैं पानी भरता हूँ। इसको लगाने के बाद आपने क्या करना है, इसको पानी भरना है। पानी ऐसे भरिए। पौधे के ऊपर मैं क्यों पानी डाल रहा हूँ, क्योंकि इसके पत्ते साफ हो जाएंगे। आपने भी ऐसे करना है, डरे ना। ये देखिए अब ये सोख लेगा और डालेंगे। बहुत जल्दी सोख रहा है क्योंकि मिट्टी बढ़िया है। दो मिनट मिट्टी में खाद वगैरह मिला के बढ़िया बना रखा है। अगर आपकी मिट्टी ठोस होती तो एकदम से पानी नहीं सोखता। देख रहे हो कितना शानदार सोख लिया इसने, देख रहे हो, चला गया। अब और भरेंगे इसमें पानी, ये देखिए बस। अब इस पौधे में हम जब पानी डालेंगे जब मिट्टी सूखेगी, और आप भी ऐसे ही करना। और इसके अंदर आपने एक रुपया खर्च नहीं करना है। मिट्टी सूखे पानी देना, अप्रैल तक यही कहानी रखना आप। खाद इसमें एक ग्राम नहीं डालना, कोई भी रासायनिक हो, गोबर की खाद हो, बिल्कुल भूल जाना। और फिर देखना इसका रिजल्ट। एक बार ये थोड़ा अभी खिलेगा भाग के, जनवरी में थोड़ी इसकी ग्रोथ रुकेगी, ठंड ज़्यादा हो जाती है। जनवरी 26 के आसपास फिर मौसम थोड़ा बदलना शुरू हो जाएगा, फिर ये भागेगा, फिर अप्रैल तक ये पौधा रुकने वाला नहीं है। आपने इसमें कुछ नहीं करना, पानी के सिवा कुछ नहीं करना। पानी भी जब देना मिट्टी सूख जाए। आपका पिटूनिया का पौधा 10 इंची गमले को ऐसे भर देगा, आप कहोगे कि ये क्या करिश्मा हो गया। और ये कोई बात छुपाई नहीं जाती क्योंकि पिटूनिया का पौधे का सीजन है। अगर इसको बढ़िया दो मिनट मिट्टी और गोबर की खाद मिली हुई मिट्टी मिल जाती है तो ये पौधा आपके मन को खुश करेगा और आपके गमले को भरेगा। आप ऐसे करके देखिए, आपका पैसा भी बचेगा और ये बिल्कुल सच्चाई है, ईमानदारी। आप ऐसे पिटूनिया का पौधा लगाइए और अपने घर को फूलों से सजाइए। अब दूसरी बात करते हैं हम, देखिए डायंथस। डायंथस क्या है ना, डायंथस को कभी भी आप बड़े गमले में ना लगाएं। अगर आपके पास जगह है या कम जगह है, चार इंची की भी आपकी मेंढ है ना, आप छः इंची ये गमले लगाइए प्लास्टिक के। छः इंची गमले में इसकी बहुत अच्छी लुक बनती है, भर जाता है, अच्छा लगता है। बड़े गमले में एक पौधा लगाओगे तो भरने में देरी लगाता है। तो डायंथस का पौधा आप छः इंची गमले में लगा करो या आठ इंची में, और ये बहुत सुंदर बनता है। और इसको भी आपने कुछ नहीं करना। इसमें दोस्तों हम पत्थर नहीं रखेंगे क्योंकि प्लास्टिक पोट है और ये इसको बोलते हैं NurseryTips पोट। रखना चाहो तो आप एक दो पत्थर रख सकते हैं, या कोई खरपतवार वो रख सकते हैं, या नारियल का छिलका भी रख सकते हैं, या कोई पन्नी भी रख सकते हैं। पन्नी से इसके सुराख बंद हो जाते हैं, कुछ भाई बहन कहते हैं पन्नी भी रख सकते हैं। पन्नी से इसमें सुराख रुक जाएंगे तो पानी रुकेगा, पौधा आपका गल जाएगा। आप पत्थर रखिए या घास फूस रखिए। ये देखिए मैं भर देता हूँ, ये भर दिया।
इस थैली को हम निकालेंगे डाइंथस वाली को। ये बड़े गमले में लगाने से थोड़ा अच्छा नहीं रहेगा। ये देखिए, इसको झाड़ेंगे हम। अब इसकी रूट निकलने लग रही है छोटी छोटी, अब ये भरना शुरू हो जाएगा और इसका बहुत ही बढ़िया समय है। आप इसको ऐसे लगाइए, ये देखिए ऐसे ठोकिए। डायंथस का पौधा बहुत हार्ड होता है और बहुत फूल देता है, और ये एक बार फूल दे देता है, फूलों से भर जाता है। ये लॉन्ग लाइफ चलता है, ये मई जून जुलाई में भी, और ये परमानेंट हो जाता है, बचता भी है कई बार अगर आप इसकी केयर करोगे तो। और जब इसके फूल खिल के सूख जाते हैं तो आप डायंथस के पूरे पौधे को ऐसे काट दो ऊपर से। काटने के बाद नीचे से ब्रांच निकलेंगी तो और भी ये मजबूती से फूल लेके आएगा। इसकी कटाई कर दिया करो आप, और इसको भी थोड़ा पानी देंगे, आप ऐसे लगाइए। और इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं है, ये सच्चाई और ईमानदारी है। सच्चाई, सफाई, ईमानदारी, पवित्रता, ये है। इसमें कोई भाई नहीं छुपाता कोई भी बात। अब इसमें आप ये कहोगे जिंक डालो, पोटाश डालो, हम बिल्कुल नहीं राय देंगे। आप गोबर की खाद से ही मिट्टी बना के ऐसे पौधों को हरा भरा और फूलों से सजा सकते हैं। ये देखिए, दूसरा छः इंची गमला लेंगे हम, इसमें ऐसे भरेंगे। इसमें मैं पेंजी लगा के दिखाऊंगा। पेंजी लगाइए, पेंजी भी बड़े गमले मत लगाइए, छः इंची आठ इंची गमला इसके लिए बहुत बढ़िया होता है, क्योंकि ये छोटा पौधा रह जाता है, ये ज़्यादा फैलता नहीं है। सिंगल पेंजी है ना, वो थोड़ा ज़्यादा फैलती है, ये हाइब्रिड वाली ना कम फैलती है। ये देखिए, ऐसे भरेंगे हम इसको। इनका बहुत अच्छा समय आप लगाइए, केमिकल से बचाइए, खूब फूल देंगे। अब बहुत बढ़िया समय और मौसम चेंज हो गया है, आज से गर्मी भी चली जाएगी और इनको मौका मिलेगा खिलने का। पानी ज़्यादा मत डालिए, बिल्कुल मिट्टी सूख जाए जब डालिए। ये देखिए मैंने लगा दिया ये भी, और ये देखिए धीरे धीरे सूख लिया इसने भी। इसको ऐसे डालिए पानी, पहला पानी भर के देना ताकि पानी नीचे से भी निकल जाए, मिट्टी दब जाए। ये देखिए, ये ये मैंने petunia, petunia, dianthus, pansy, all variety, जो भी हाइब्रिड वैरायटी है, बरबीना वगैरह है, स्टॉक है, डायंथस है, कोई भी चीज़ है, आप ऐसे लगाइए, आपके पौधे आसानी से चलेंगे। इनमें कोई छुपाने वाली बात नहीं है। अब क-, अगर आप इसकी, इसके अलावा दिशा भटकते हो, एक बार वो, वो चीज़ देखना और एक पौधा आप ऐसे लगा के देखना, देखते हैं कि इसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और NURSERY में हम सब यही करते हैं और आप भी ऐसे ही करिए। अब आपको डरने की ज़रूरत नहीं, आप पौध, पौध बेहिचक लगाइए और आपके पौधे भी नहीं मरेंगे, क्योंकि मौसम सही बन गया है। मिट्टी सूखे पानी दिए और आपके पौधे ही खिलते रहेंगे। तो दोस्तों, आप पिटोनिया, डायंथस और पेंजी का पौधा ऐसे लगा सकते हैं और अपने बगीचे को हरा भरा और फूलों से सजा सकते हैं। पैसा भी बचाइए, खाद भी बचाइए और अपना समय भी बचाइए। नमस्कार, जय हिंद।